हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल लाइफ ऑफ ब्यूटी में स्वागत है। आज का वीडियो जो है वो हमारे पास जो कपड़े बच जाते हैं ना, टुकड़े कपड़े, और उसको हम फेंक देते हैं, तो उससे हम कुछ बनाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना चलिए potli bag बनाया जाए। ये हमारे पास में एक टुकड़ा था कपड़े का, और अगर आपके पास में सीक्वेंस वर्क का कपड़ा हो तो उससे काफ़ी अच्छा बनेगा, एंड कपड़ा जितना कड़क हो उससे और भी अच्छा बनेगा। अगर आपके पास में कोई ड्रेस, हैवी ड्रेस का टुकड़ा बच गया हो तो उससे बनाइए, काफ़ी अच्छा बनेगा। कोई हैवी साड़ी हो तो उसके साथ में भी मैचिंग आप बना सकते हैं, तो वो भी काफ़ी सुंदर लगता है। आजकल काफ़ी ट्रेंड में है कि सेम फैब्रिक का, यानी जो भी ड्रेस वेयर किए हैं उस फैब्रिक का आप बना के साथ में potli bag कैरी कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए काफ़ी कम समय लगता है, आप 10 से 15 मिनट में इसको बना के रेडी कर सकते हैं। कॉस्टिंग तो आपका समझिए कुछ भी नहीं लगता, एक छोटा सा टुकड़ा और थोड़ी सी मेहनत। तो चलिए बिना देर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो हमारा फैब्रिक था ना, उसके साइड में ये बॉर्डर था गोल्डन कलर का, तो मैंने उसको साइड कर लिया। ये बॉर्डर का यूज़ मैं हैंडल बनाने के लिए करूँगी, potli bag का जो हैंडल होता है, इसकी सहायता से मैं हैंडल को बनाऊंगी। एक बार पहले बीच से कपड़े को फोल्ड करेंगे और नीचे से मैंने एक लाइन दे दिया, और देखिए टेन इंच इतना मैंने इसका लेंथ लिया है। और नीचे से जो प्लेन था ना उसको मैंने निकाल दिया था कि डिज़ाइन वाला जो है वर्क वो हमारे बैग जो बने उसके बीच में आ जाए। देखिए, और चौड़ाई जो है मैंने यहाँ पे टेन इंच लिया है, आप फोल्ड में टेन इंच लिया है, आप इसको नाइन और एट भी ले सकते हैं। मैं जितना चौड़ा आपको चाहिए और जितना लेंथ चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग इसको ले लीजिए। फिर देखिए वापस से मैंने एक बार फोल्ड किया, यानी टोटल मेरा फोर टाइम फोल्ड हो गया। और इस तरीके से मैं मटके के आकार का शेप दूंगी। अगर आपको शेप देने में प्रॉब्लम हो तो आप इसको ओपन कर लीजिए और किसी प्लेट की सहायता से जिस साइज़ का आपको चाहिए उस साइज़ का प्लेट लीजिए और मार्जिन छोड़ते हुए आप इसको कटिंग कर लीजिए। और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कहीं से रह गया हो तो उसको कटिंग करके निकाल लीजिए। तो कटिंग हमारा हो गया। अब चलिए स्टिचिंग करते हैं। स्टिचिंग के लिए हम जो है सीधा भाग दोनों को अंदर रखेंगे और उल्टा ऊपर रखेंगे। उससे पहले देखिए ऊपर वाला जो पार्ट है ना उसको हल्का सा फोल्ड करते हुए उल्टे साइड में हम एक सिलाई चला लेंगे टू इंच इतना दूरी तक में, उससे ज़्यादा नहीं, उतना इनफ होगा। इससे फिनिशिंग अच्छा आता है। तो इस तरीके से हमने दोनों वाले पार्ट में कर लिया। चलिए अब ऊपर से हमें डोरी डालने के लिए बनाना है। पहले हम एक बार फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, एक साथ दो बार फोल्ड करके सिलाई लगा सकते हैं। मैंने दोनों सिंगल सिंगल करके किया। तो एक बार फोल्ड करें, फिर वापस से एकदम साइड से फोल्ड करें ताकि बीच से हम डोरी को आराम से इधर से उस साइड में निकाल सकें। तो सेम तरीके से हम दोनों में कर लेंगे।
अब बारी है लेस की। लेस आप जितना अच्छा और जितना हैवी लेंगे उतना ही सुंदर लगेगा देखने में और आप अपने मनपसंद और अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। तो चलिए इसमें लेस लगाते हैं और लेस लगाते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि हम फैब्रिक जो है उसको सीधा रखेंगे और सीधे में हम अंदर के साइड में लेस को लग, करते हुए लगा लेंगे। अब पहले वाले में लेस लग गया है तो दोनों का सीधा भाग को अंदर कर देंगे। इस तरीके से लेस हमारा अंदर चला जाएगा। देखिए मैंने किस तरीके से किया। अब हमने जहाँ पे सिलाई चलाई थी सेम वापस से हम उसी पॉइंट पे सिलाई को दोहरा देंगे। इससे जो है लेस हमारा अच्छी तरीके से लग जाएगा। तो चलिए इसको हमने लेस को लगा लिया। अब इसको वापस से हम फ्लिप कर लेंगे। तो देखिए फ्लिप करने के बाद ये कितना सुंदर लग रहा है और ये हमारा जो लेस लगा था वो चारों साइड से एकदम परफेक्ट तरीके से निकल गया है। तो चलिए अब इसमें हम ऊपर में एक डोरी लगा देंगे। और डोरी जो है आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लगा सकते हैं। ब्लाउज़ का जो डोरी यूज़ करते हैं उसको लगा लीजिए या फिर कोई भी पतला सा कपड़े का फैब्रिक का भी बना के आप लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे हैंडल के लिए जो गोल्डन कलर का बॉर्डर निकाला था उसी से डोरी के तरह बनाकर और उसको लगा रही हूँ। आप चाहें तो आपके पास कोई माला हो, मोतियों का माला हो तो आप उसको लगाएंगे तो वो भी काफ़ी सुंदर लगेगा। इसमें हम गोल्डन कलर का मोतियों का माला लगा सकते थे पर मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो मैंने इसी से डोरी बना के लगा लिया। और आप चाहें तो अगर आपके पास तीन डोरी इसी तरह के हो तो आप तीनों से चोटी के तरह गूंथ के और फिर उसको भी लगा सकते हो, उससे भी काफ़ी सुंदर लगेगा। तो हमारा ये लग के कंप्लीट हो गया। अब बारी है जो हमने डोरी लगाई थी ना उसमें कुछ टसल सेट करने का। तो मैंने यहाँ पे सिंपल सेम फैब्रिक का ही बना दिया। आप चाहें तो इसको अलग फैब्रिक या फिर अलग कॉन्ट्रास्ट कलर का बना सकते हैं या फिर इसमें जैसे कि हम गोल्डन बना सकते थे वो भी सुंदर लगता है। और अलग अलग टाइप का टसल्स होता है तो आप कुछ सुंदर सा बना सकते हैं। हमारा ये potli bag कुछ सिंपल स्टेप में ही बन के कंप्लीट हो गया और इसको बनाने में काफ़ी कम समय लगा। अगर आपके पास में भी इस तरीके का फैब्रिक हो तो आप उसको बिल्कुल भी ना फेंकें और इस तरीके से आप कई तरीके का चीज़ें बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे जिस तरीके से potli bag बनाया है और इसका यूज़ तो आप बहुत सारी चीज़ों में कर सकते हैं। आजकल तो शादी में शगुन के तौर पे भी दिया जाता है, इसको एज अ लिफाफा यूज़ किया जाता है। तो बताइए कैसी लगी आप लोगों को ये वीडियो। अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching, bye bye, have a good day.